The green colour produced in the borax bead test of a chromium three salt is due to. Now देखिए गाइज, जब भी आपको Borax bead Test दिया जाए और उसमें कलर किसकी वजह से पूछा गया है, इसका एक डायरेक्ट आंसर होता है। अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अगर आपको डायरेक्ट आंसर देखना है तो हमेशा जो इस टाइप के कंपाउंड्स होंगे M X B O two Y, so इस टाइप के कंपाउंड्स ही Borax bead Test में, चाहे मैं ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम के अकॉर्डिंग कलर थ्रो कर रहे हो या फिर रिड्यूसिंग फ्लेम में, सब के सब जो ये इस टाइप का कंपाउंड बनता है इसके अकॉर्डिंग ही आपका कलर आता है। एम यहाँ पे आपका है मेटल, कोई भी इस केस, जैसे इस केस में Chromium हो गया या कॉपर आयन ले लें हम, सो इसको आप बोलते हैं मेटाबोरेट्स, राइट। ये जो भी कलर आपका आता है Borax bead Test में is due to the formation of metaborate, right guys. So अगर मैं इसके अकॉर्डिंग देखूं आपको Chromium प्लस थ्री सॉल्ट है तो C R B O two three is our correct answer, right guys. ऐसे भी आप कंफर्म कर सकते हैं। इसमें अगर आप देखेंगे तो C R plus three oxidation state में है और बी ओ टू के ओवरऑल माइनस है, राइट। सो गाइज ये तो आपको कंफर्म हो गया कि डायरेक्ट आपको आंसर अगर पूछा गया तो आप इस तरह से आंसर लगा दें। नाउ ये Borax bead Test है क्या गाइज, और ये कलर की जो फॉर्मेशन है हुई क्या, मैं जल्दी जल्दी आपको एक हल्का सा आइडिया दूंगा। देखिए guys, N A two B four O seven dot ten H two O, ये मेरा है बोरेक्स, राइट। इसको जब आप हीट करते हो, बिकॉज एक हाइड्रेट है, तो सबसे पहले जब आप हीट करोगे तो ये हाइड्रेट निकल जाते हैं और आपका N A two B four O seven रह जाता है। इसको आप बोलते हैं, बोरेक्स को दूसरा नाम क्या है, sodium tetraborate decahydrate. Sodium tetraborate तो ये हो गया एंड डेकाहाइड्रेट ये हो गया। जब आप हीट करते हो तो ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं ये बेसिकली उड़ जाएंगे, हट जाएंगे, तो यहाँ पे आपका एनहाइड्रस सोडियम टेट्राबोरेट रह जाता है। अब जब फर्दर आप इसको फिर से हीट करते हैं आगे तो ये दो कंपाउंड में ब्रेक हो जाता है। पहला है N A B O two और दूसरा है B two O three. Now guys ये जो कंपाउंड है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस कंपाउंड है। तो ये एक बेसिकली ग्लासी बीड है। अभी मैं इसका फोटो दिखाऊंगा कि कैसा दिखता है। N A B O two को आप बोलते हैं sodium metaborate and B two O three को आप बोलते हैं boric anhydraide, right. And combined होके ये ग्लासी बीड बनाते हैं। I hope guys आपको समझ में आया होगा। अब देखिए टेस्ट होता क्या है, थोड़ा सा मैं आपको मैं बता दूं। देखिए गाइज एक बंसन फ्लेम होती है, राइट। तो इसमें दो तरह की फ्लेम्स हैं। बाहर वाली तो कहते हैं हम ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम।
और अंदर वाली होती है रिड्यूसिंग फ्लेम, राइट ना। अब होता क्या है, सबसे पहले आप एक प्लेटिनियम का वायर लेते हैं और आगे एक छोटा सा फंदा बना देते हैं, गोली सी बना देते हैं, आगे हवा जा सके। अब इसको आप बंसन फ्लेम में रेड हॉट कर देते हैं एकदम, और रेड हॉट हो जाए जब प्लेटिनम वायर, तब उसको आप बोरेक्स के जो सॉल्ट है उसमें आप डिप कर देते हैं। इसको फिर गर्म करते हैं, डिप कर देते हैं, फिर गर्म करते हैं, थोड़ा और डुबाते हैं। तो आप इसको इतना गर्म करते हैं कि ये जो बीड है, बोरेक्स है, ये फूल जाता है और ये फूल के ग्लासी बीड की तरह दिखने लग जाता है ऐसी, राइट। अब ये देखें, ये प्लेटिनम वायर है बेसिकली, राइट। ये प्लेटिनम वायर है, प्लेटिनम वायर में आपने बोरेक्स को चढ़ाया हुआ था और ये फूल गया है पूरा, राइट, और ग्लास की तरह दिखने लगा है। तो इस टाइप की जो बीड है आपकी बन जाती है। जैसे ही आपकी बोरेक्स की बीड बनी, इस बोरेक्स की बीड को अब आप सॉल्ट, जिसको आप टेस्ट करना है, एनालाइज कर रहे हैं, उस सॉल्ट में डिप करते हैं, उसको फिर गर्म करते हैं। पहले तो चाहे आप ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में करते हैं, डिफरेंट कलर देगा, फिर रिड्यूसिंग फ्लेम में करते हैं, उसमें डिफरेंट कलर बनता है, लेकिन ध्यान रखें दोनों में मेटाबोरेट्स ही की वजह से ही बनता है। ऑब्वियसली जो, अ, मेटल आयन होंगे उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट दूसरी होगी, लेकिन होगा मेटाबोरेट ही, याद, याद रखें इस बात को। सो, इसको जब आप साल्ट में डिप करेंगे और फिर गर्म करते हैं तो कलर आ जाता है इस बोरेक्स बीड पे कुछ ऐसे। ओके गाइज, देख रहे हैं आप, तो इस तरह का कलर जब आएगा तो उसके अकॉर्डिंग आप कह सकते हैं कि कौन सा कलर है। I hope guys आपको समझ में आया होगा। सो, जो रिएक्शन होती है, मैं फॉर एग्जांपल, जैसे सबसे अच्छा एग्जांपल समझाने के लिए रहेगा कॉपर वाला। देखिए गाइज, फॉर एग्जांपल आपने कॉपर सल्फेट लिया, सो जब आप इसको हीट करते हैं तो ये C U O plus S O two plus O two में डिवाइड हो जाता है। बैलेंस कर लीजिएगा, बैलेंस नहीं की मैंने। ओके गाइज, तो जो ये सी यू ओ है, अगर आप इसमें देखें तो इसमें जो कॉपर है C U two plus oxidation state में। नाउ जब आप सी यू टू प्लस को ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में डालते हैं, जब भी ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में डालेंगे इसका मतलब ये है कि ये बी टू ओ थ्री यानी बोरिक एनहाइड्राइड था उससे रिएक्शन कर रहा है। इससे रिएक्शन करने के बाद ये ऑब्वियसली मेटाबोरेट बनाता है यानी C U B O two, right guys. तो इसका मतलब हुआ कि ये जो कलर दे रहा है इस मेटाबोरेट की वजह से दे रहा है। नाउ जब आप इस मेटाबोरेट को अगेन आप रिड्यूसिंग फ्लेम में डालते हैं ना, क्योंकि रिड्यूसिंग फ्लेम का मतलब क्या है, रिडक्शन कर रहा होगा ये इस कंपाउंड को। नाउ क्योंकि ये C U two plus oxidation state में था तो ये रिड्यूस होके यहाँ पे जो मेटाबोरेट बनाएगा सी यू बी ओ टू, इसमें ये प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में रहता है, राइट गाइज। I hope आपको समझ में आएगा। सो जो कलर इस बार देगा तो ये वाला मेटाबोरेट देगा। एक बात और ध्यान रखें, इसको अगर आप फर्दर हीट करेंगे तो ये कॉपर मेटल में भी रिड्यूस हो सकता है फर्दर, जिसमें जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। सो ये इतनी सारी चीज़ थी, आप कंफ्यूज मत हो।
बेसिकली मैं ये समझाना चाह रहा था कि जो रिएक्शन का फ्लो रहता है वो क्यों रहता है। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में किया बी टू ओ थ्री से रिएक्शन होगी मेनली, प्लस टू से प्लस, प्लस वन में आया इधर, ये प्लस टू मेटाबोरेट बना, मेटाबोरेट फिर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट वाला, उसके बाद अगेन फर्दर रिड्यूस करेंगे रिड्यूसिंग फ्लेम में, तो ये सी यू प्लस में, अ, सी यू जीरो ऑक्सीजन स्टेट में भी आ सकता था। आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा।